So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं indian energy exchange ltd के बारे में, जिसे हम IEX Ltd के नाम से भी जानते हैं। सो गाइस, आज अगर देखा जाए तो स्टॉक में गिरावट है और बैक टू बैक कई दिनों से गिरावट ही थी और मैंने बोला था कि स्टॉक में गिरावट आ सकती है। हालांकि अगर देखा जाए तो स्टॉक में बोनस की भी बातें चल रही थी और बिल्कुल आज शेयर होल्डर्स को बोनस अप्रूव करा दिया गया है। और अगर देखा जाए तो, तो भी स्टॉक में गिरावट है। तो गिरावट का फर्स्ट रीज़न तो मैंने क्लियर कर दिया है गाइस, यहाँ पर क्लियर ही है, आपके मन में ही क्लियर हो गया होगा, क्योंकि मार्केट डाउन है 1300 पॉइंट तो मार्केट डाउन है, बैंक निफ्टी 1300 पॉइंट डाउन है और निफ्टी अगर देखा जाए तो 500 पॉइंट डाउन है। तो बिल्कुल यहाँ पर एक बात तो क्लियर है गाइस कि यहाँ पर स्टॉक में भी गिरावट आना लाजमी है और बिल्कुल कई सारे स्टॉक जो है और बिल्कुल डाउन ट्रेंड में जाते हुए नजर आ रहा है। बट गाइस अगर देखा जाए IEX में एक सपोर्ट लेवल है, उस सपोर्ट लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो बिल्कुल ये नीचे की ओर आ सकता है, या फिर उस ले-, सपोर्ट लेवल पर सपोर्ट लेता है तो बिल्कुल ऊपर की ओर जा सकता है। तो दोनों ही तरफ की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर बनती हुई नज़र आ रही है। तो गाइस अगर आप IEX के शेयर होल्डर हो तो बिल्कुल आप उस लेवल का वेट कर सकते हो। उस लेवल का अगर आप लॉस अगर लॉस अगर आप सहन कर सकते हो तो बिल्कुल आप इस वीडियो, ये वीडियो आपके लिए है। और गाइस अगर देखा जाए अगर आप नए निवेशक हो और आप ऐसे ही एक मल्टीबैगर स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो बिल्कुल ये वीडियो आपने देखना चाहिए, क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो होने वाला है। So guys IEX energy के बारे में बात करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं indian energy exchange Ltd, IEX Ltd के नाम से हम जानते हैं। देखा जाए तो स्टॉक ने यहाँ पर क्लोजिंग कहाँ दी है तो एक सौ पचास रुपये, सॉरी सात सौ पचास रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। पच्चीस रुपये साठ पैसे तक स्टॉक में गिरावट आज हमें देखने को मिल रही है और तीन पॉइंट तीस परसेंट के हिसाब से स्टॉक में आज गिरावट है। तो बिल्कुल गाइड गिरावट यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। अब आ गए हैं हम चार्ट पे। तो चार्ट पे एक सीधा सा फंडा ये था गाइस, यहाँ पर चार्ट किस बेसिस पे मैंने बनाया है। तो चार्ट पे यहाँ पर इस ए लेवल मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि ये नीचे का लेवल जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि यहाँ पर एक बार सपोर्ट ले चुका है स्टॉक, यहाँ पर सपोर्ट लिया है और यहाँ पर सपोर्ट लिया है। तो ये बात हो गई। तो यहाँ पर सपोर्ट लेके कहाँ गया, सपोर्ट लेके यहाँ पर गया, यहाँ पर हुआ था गैप अप, गैप अप हुआ और यहाँ पर रिजेक्शन मिला। तो इसे हमने मान लिया है टारगेट। तो ये हमारा है टारगेट है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो टारगेट है हमारा, जो सेकंड टारगेट था, फर्स्ट टारगेट सेकंड टारगेट जो हमने रखे हैं, ये हमारा था टारगेट वन, ये था हमारा टारगेट टू और ये है हमारा टारगेट थ्री। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर क्या हो सकता है, तो बिल्कुल ये जो हमारा टारगेट था ऊपर की ओर। यहाँ पर हमें रिजेक्शन मिला, इसलिए हमने थर्ड टारगेट इसे रख दिया है और बिल्कुल गैप फिल किया और यहाँ पर जो है इस लेवल से फिर से इसे रिट्रेस करके नीचे की ओर आया है, तो इसे हमने सेकंड टारगेट यहाँ पर मान लिया है। तो यहाँ पर गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर सपोर्ट लिया था स्टॉक ने, फिर नीचे आया, यहाँ पर सपोर्ट लिया और यहाँ पर गया। तो यहाँ पर जब ये सपोर्ट ले रहा था इस लेवल पे, इस पर्टिकुलर लेवल पे जब ये सपोर्ट ले रहा था तो इस लेवल को जो मैंने है मैंने टारगेट मान लिया था अपना फर्स्ट टारगेट, तो बिल्कुल इस लेवल को अचीव किया और फर्स्ट टारगेट हमारा अचीव हो गया था। फिर इसके बाद जब इस लेवल को ब्रेकआउट दिया, कौन से लेवल को गाइस, यहाँ पर जब ब्रेकआउट दिया तो बिल्कुल ये हमारा सेकंड टारगेट था, तो बिल्कुल थोड़ा सा रह गया है बट ऑलमोस्ट इसने यहाँ पर इसे अचीव कर ही लिया था। तो गाइस इसके बाद मैंने बोला था कि यहाँ पर स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला है तो बिल्कुल ये नीचे की ओर आ सकता है और मार्केट भी वीक था तो यहाँ पर बिल्कुल ये दो बार सपोर्ट ले चुका है गाइस। तो यहाँ पर दो बार इस लेवल को टेस्ट कर चुका है और अगर देखा जाए तो अगर मार्केट पॉजिटिव होता है तो यहाँ पर से ऊपर की ओर जा सकता है और बिल्कुल गाइस जो हमारा यहाँ पर लेवल अगर ब्रेक होता है तो आठ नौ सौ अट्ठावन का टारगेट हमारा इजीली अचीव होने वाला है। तो गाइस ये थी चार्ट की बात, चार्ट हमने डिस्कस कर लिया है। बट गाइस अगर यहाँ पर ब्रेक करता है तो आपको डरना नहीं है, छः सौ इक्यानवे पर ये सपोर्ट ले सकता है। तो गिरावट के बारे में मैंने बता दिया है, सपोर्ट लेवल्स के बारे में बात कर लिया। पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर कितना स्टॉक गिरा है, इक्कीस रुपये पैंसठ पैसे तक स्टॉक गिर गया है गाइस टू पॉइंट अस्सी परसेंट के हिसाब से। वन मंथ में बढ़ा है तेरह पॉइंट नब्बे परसेंट और अगर छः महीने में देखा जाए तो यहाँ पर बढ़त तगड़ी है, तीन सौ अट्ठानवे रुपये पच्चीस पैसे की बढ़त है। और देखा जाए एक सौ बारह रुपये एक सौ बारह पॉइंट तिरानवे परसेंट के हिसाब से स्टॉक में मूवमेंट है ऊपर की ओर। और गाइस वही अगर देखा जाए स्टॉक ओपन कहाँ हुआ था, ओपन हुआ था सात सौ उनसत्तर रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था स्टॉक ने सात सौ पिचहत्तर रुपये का और लो लगाया था स्टॉक ने सात सौ पचास रुपये का। मार्केट कैप अगर देखा जाए बाईस पॉइंट छियालीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। पी रेशियो अगर देखा जाए तो छियासी पॉइंट तीस का पी रेशियो है स्टॉक में। और डिविडेंड की अगर बात करें zero point fifty three percent का डिविडेंड भी स्टॉक देता है। वही गैस अगर बात करें यहाँ पर फिफ्टी टू वीक्स का हाई और फिफ्टी टू वीक्स के लो की, तो हाई की अगर बात कर ले तो नौ सौ छप्पन रुपये का हाई है और लो की अगर बात करें एक सौ निन्यानवे रुपये सत्तर पैसे का लो भी देखने को मिल जाएगा। और गाइस वही अगर बात करें बोनस की तो यहाँ पर वही न्यूज़ चल रही है, I A X bonus issue gets up share holders approval, तो बिल्कुल अप्रूवल दे दिया गया है। वही इस अगर बात करें रेजिस्टेंस लेवल के बारे में सात सौ चौरासी रुपये साठ पैसे का रेजिस्टेंस लेवल है यहाँ पर फर्स्ट। सेकंड रेजिस्टेंस लेवल है सात सौ बयानवे रुपये सत्तर पैसे का, थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है आठ सौ दो रुपये पचास पैसे का। सपोर्ट लेवल सात सौ छाछठ रुपये सत्तर पैसे का है, सेकंड सपोर्ट लेवल सात सौ छप्पन रुपये नब्बे पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल है सात सौ अड़तालीस रुपये अस्सी पैसे का। वही गाइस अगर देखा जाए यहाँ पर क्या कुछ आपको देखने को मिलने वाला है प्राइस परफॉर्मेंस, तो प्राइस परफॉर्मेंस को डिस्कस किया जाए तो सिर्फ वन वीक का ही माइनस में है। अगर देखा जाए तो करंट वीक जो चल रहा है यहीं पर माइनस में है minus four point eighteen percent और जो वन मंथ की अगर बात करें तो पॉजिटिव है two point eighty six percent, three months की अगर बात करें तो seventy point eighty two percent यहाँ पर प्लस में, ईयर एंड हाफ की अगर बात करें तो hundred and thirty point thirty six percent यहाँ पर प्लस में, वन ईयर की अगर बात करें two hundred and fifty four point fourteen percent यहाँ पर प्लस में है, थ्री इयर्स की अगर बात कर ले तो यहाँ पर प्लस में दिखाई जाएगा। तो गैस ऑलमोस्ट ईयर्स में यहाँ पर प्लस में ही था, बट अगर देखा जाए करंट वीक का तो यहाँ पर सिर्फ करंट वीक में ही माइनस में है, बाकी टाइम तो है बिल्कुल प्लस में दिखाई दे देगा।
और गाइस वही अगर बात करें ट्रेड वैल्यू की, ट्रेड वैल्यू आप देख सकते हो यहाँ पर 56 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल जाएगा। यस्टरडे की अगर बात करें फोर्टी, फोर्टी नाइन लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू, और अगर बात करूँ कॉम्बिनेंट डिलीवरी की 17 लाख के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी अगर बात करें हम वन वीक के एवरेज तो 58 लाख के समथिंग की है ट्रेड वैल्यू और 18 लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और साथ ही गाइस अगर बात करें वन वीक का एवरेज तो 75 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 18 लाख के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी आपको देखने को मिल जाएगी गाइस। वही अगर देखा जाएगा इस कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से क्या कुछ आंकड़े हैं, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से पॉजिटिव यहाँ पर नज़र आ रहा है। काफ़ी लोग यहाँ पर 85% लोग जो है वो यहाँ पर बाय कॉल दिए जा रहे हैं और 13% जो लोग हैं वो यहाँ पर कह रहे हैं सेल के लिए, और जो 2% लोग हैं गाइस यहाँ पर कह रहे हैं होल्ड के लिए। तो होल्डिंग के लिए भी कहा जा रहा है, बाइंग के लिए भी कहा जा रहा है और सेलिंग के लिए भी कहा जा रहा है। बट गाइस आपको स्टिल होल्ड करना है लेवल को ब्रेक करने तक। लेवल को ब्रेक कर देता है तो आप बिल्कुल आपको बेचना हो बेच सकते हो, नहीं तो छः सौ इक्यानवे के प्राइस पे सपोर्ट ले सकता है। रेवेन्यूज़ की अगर बात करेगा, इस रेवेन्यूज़ क्या कुछ है, तो रेवेन्यूज़ अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर रेवेन्यूज़ बढ़े हैं। 2019 का रेवेन्यू अगर देखा जाए तो दो सौ चौपन करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट किया था IEX ने, और अगर देखा जाए 2020 का रेवेन्यू तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो सौ सत्तावन करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट किया है और बढ़ गया था, 300 क्रॉस कर दिया था, जो 300 का लेवल है बिल्कुल इसने क्रॉस कर दिया था और आप देख सकते हो बिल्कुल हाई लगा दिया था 2021 में 317 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करके। साथ ही गाइस अगर नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो ईयर ऑन ईयर जो नेट प्रॉफिट है वो भी इंप्रूव हुआ है। बाकी अगर देखा जाए 2019 और 2020 तो 200 करोड़ के ऊपर नहीं गया था गाइस। देखा जाए 2019 का नेट प्रॉफिट कितना है, 2019 का नेट प्रॉफिट एक सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का यहाँ पर दिख जाएगा, आप क्लियर देख सकते हो। और 2020 का जो नेट प्रॉफिट है वो एक सौ पिचहत्तर करोड़ के आसपास का है और जो 2021 का नेट प्रॉफिट है दो हज़ार पाँच के, दो सौ पाँच करोड़ के आसपास का दिख जाएगा। वही गाइस अगर देखा जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो होल्डिंग है एफ I की 37.74% के आसपास की जो होल्डिंग है वो है एफ I की, और डी I की होल्डिंग है 23.14% के आसपास की। अदर्स की अगर बात की जाए thirty three, thirty eight point eight one percent के आसपास की अदर्स यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग 38.81% और जो अदर्स की अगर बात करें 0.31% के आसपास की होल्डिंग दिख जाएगी। सो गाइस यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न में लेवल्स हमने बता दिए, और वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.